नमस्कार, आप सभी का इस कथापटल पर हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, हमारी पौराडिक धार्विक कहानियों में अनेक ऐसी कहानिया हैं जिने हम आधोनिक वग्यानिक समय में बहुत आसानी से खालिस कर देते हैं, जुठला देते हैं या फिर उनकी हसी उड़ाते हैं। तरक देकर आज की पीड़ी के लिए नुकसान दायक भी बता दे पर अगर इन कहानियों को हमारे पवित्र धर्म ग्रंतों में स्थान मिला है, तो इसका कारण है इनमें छुपा हुआ संदेश। दोस्तों, हम सभी ने परम संत गुरु नानक जी के अनेक किस्से सुने हैं। प्रस्तुत कहानी के लेखक भी बच्पन में मा से गुरु नानक रखो तो सब होता है। पर लेखक ने उस कहानी को सिर्फ कहानी ही समझा। आगी चलकर लेखक के जीवन में ऐसा क्या हुआ कि बच्पन में सुनी गई गुरु नानक जी की कहानी उसे एकदम सच्ची लगती है। तो आईए सुने। प्रसिध पंजाबी, हिंदी, उर्दू और अंग्रेजी में लिखने वाले प्रसिध लेखक और पद्व भूशड से सम्मानित श्रीक करतार सिंग जी की कहानी करामात। और फिर बाबा नानक घूंटे हुए हसन अबदाल के जंगल में जानिकले। गर्मी सक्त थी, चिल चिलाती धो, चारो और सुनसान, पत्थर ह पत्थर, रेत ही रेत, जुलसी हुई जाडियां, सुखे हुए पेड, दूर तक मनुश्य की जाती नजर नहीं आती थी, और फिर अम्मी मैं उत्सुक हो रहा था। बाबा नानक अपने ध्यान में मगन चलते जा रहे थे, कि उनके सुशिक मरदाने को प्यास लगी, पर वह पानी कहा, बाबा ने कहा, भाई मरदाने सबर करो, अगले गांप पहुच कर जितना तुम्हारा जी चाहे, पानी पी ले ना, कि तु मरदाने को तो सक्त प्यास लगी थी, बाबा नानक यह सुनकर चिंता में पढ़ गया, इस जंगल में पानी तो दूर दूर तक नहीं था और जब मरदाना जित कर बैठता तो सब के लिए बड़ी मुश्किल हो जाती, बाबा ने फिर समझाया, मरदाने यहां पानी कहीं भी नहीं, सबर कर लो, भगवान की इक्षा मान लो, किन्तो मरदाना तो वहीं बैठ गया, एक कदम और उससे आगे नहीं चला गया, बाबा पेशो पेश में पड़ गया, गुरू नानक मरदाने जी की जित को देखकर बार-बार मुस्कुराते, हैरान होते, आखिर जब बाबा ने मरदाने को किसी तरह मानते न पाया, तो वहां अंतरधान हो गया, जब गुरू नानक की आांग खुली, तब मरदाना मचली की तरह कड़प रहा था सद्गुरू उसको देखकर मुस्कुराय और कहने लगे भाई मरदाने इस पहाड़ी के उपर एक कुटिया है जिसमें वली कंधारी नाम का एक दर्वेश रहता है यदि तुम उसके पास जाओ तो तुम्हें पानी मिल सकता है इस इलाके में केवल उसका कैसमा पानी से भरा हुआ है और कहीं भी पानी नहीं और फिर अम्मी मैं जानने के लिए बेचैन हो रहा था कि मरदाने को पानी मिलता है की नहीं मरदाने को सक्थ प्यास लगी थी सुनते ही वह पहाड़ी की ओर दोड़ पड़ा चिल चिलाती धूब इधर प्यास उधर पहाड़ी का सफर पसीना पसीना हुए फूले सास मरदाना बड़ी कठिनाई से उपर पहुचा वली कंधारी को सलाम करके उसने पानी के लिए विनती की वली कंधारी ने कुवे की ओर संकेत किया जब मरदाना उधर जाने लगा तब वली कंधारी के मन में कुछ आया और उसने मरदाने से पुझा भले आदमी तुम कहां से आय हो मर्दाने ने कहा मैं नानक पीर का साथी हूँ हम घूंटे घूंटे इधर आ निकले है मुझे प्यास लगी है और नीचे पानी कहीं नहीं बाबा नानक का नाम सुनकर वली कंधारी को क्रोधा गया उसने मर्दाना को अपनी कुटिया में से वैसे का वैसा निकाल दिया ठका हारा मर्दाना नीचे बाबा नानक के पास आकर फर्यादी हुआ बाबा ने उससे सारी कहानी सुनी और मुस्करा दिये मर्दाना तुम एक बार फिर जाओ बाबा नानक ने मर्दाना को सला दी इस बार तुम नम्रता से जाना कहना मैं नानक दर्वेश का साथी हूँ मर्दाना को प्यास सक्थ लगी हुई थी पानी और कहीं नहीं थी कूड़ता हुआ बड़बडाता हुआ फिर उपर चल दिया किन्तु पानी वली कंधारी ने फिर भी नहीं दिया मैं एक काफिर के साथी को चलू भर पानी नहीं दूगा वली कंधारी ने मर्दाने को फिर वैसे का वैसा लुटा दिया जब मर्दाना इस बार नीचे आया तो उसका बुरा हाल था उसके होठों पर पपड़ी जमी थी, मुँपर हवाईयां उड़ रही थी यू लगता था कि मरदाना घड़ी है या पल है बस बाबा नानक ने सारी बात सुनी और मरदाना को धन निरंकार कहकर एक बार फिर वली के पास जाने के लिए कहा हुक्म का बंधा मरदाना चल दिया लेकिन उसको पता था कि उसकी जान रास्ते में ही कहीं निकल जाएगी मरदाना तीसरी बार पहाड़ी की चोटी पर वली कंधारी के चर्णों में जा गिरा क्रिंतु क्रोध में जल रहे फकीर ने उसकी विंती को इस बार भी ठुकरा दिया नानक अपने आपको पीर कहलवाता है और अपने मुरीद को पानी का एक घूट भी नहीं पिला सकता वली कंधारी ने उसे लाख लाख ताने दिये मरदाना इस बार जब नीचे आया तो प्यास से निर्बल होकर बाबा नानक के चर्णों में बेहोश हो गया गुरू नानक ने मरदाना की पीठ पर हाथ फिरा उसको होसला दिया और जब मरदाने ने आँख खोली तो बाबा ने उसे सामने एक पत्थर उखाड़ने के लिए कहा मरदाना ने पत्थर उठाया और नीचे से पानी का जर्ना फूट निकला जैसे एक नहर पानी की बहने लगी हो और देखते ही देखते चारो ओर पानी पानी हो गया हो इतने में वली कंधारी को पानी की आवशक्ता हुई कुम्य में देखा तो पानी की एक बूंद भी नहीं थी और वली कंधारी बड़ा हैरान हुआ नीचे पहाड़ी के दामन में चश्मे फूट रहे थे नदियां बै रही थी दूर बहुत दूर एक कीकर के नीचे वली कंधारी ने देखा बाबा नानक और उनका साथ ही बैठे थे क्रोधवश वली ने चटान के टुकड़े को अपने पूरे जोर से लुड़काया और इस तरह पहाड़ी की पहाड़ी अपनी ओर आती देखकर मरदाना चिला उठा बाबा नानक ने धीरत से मरदाना को धन निरंकार कहने के लिए कहा और जब पहाड़ी का टुकड़ा बाबा के सिर के पास आया गुरू नानक ने उसे हाथ देकर अपने पंजे से रोक लिया और हसन अबदाल ने जिसका नाम अब पंजा साहब है अभी तक पहाड़ी के टुकड़े पर बाबा नानक का पंजा लगा हुआ है मुझे ये कहाणी बड़ी अच्छी लग रही थी पर जब मैंने ये हाथ से रोकने वाली बात सुनी तो मेरे मुझ का स्वात फीका हुए यह कैसे हो सकता था कोई आदमी पहाड़ी को किस तरह रोक सकता है और पहाड़ी में अभी तक बाबा नानक का पंजा लगा हुआ है पानी फटा है विज्ञान ने कई ऐसे विधान बताए है जिन से जिस अस्थान पर पानी हो पता लगाया जा सकता है पर एक आदमी का लुढकती हुई आ रही पहाड़ी को रोक लेना मैं यह नहीं मान सकता था मैं नहीं मान रहा था और मेरी माँ मेरे मुझ की योड़ था फिर कई बार कई बार यह साखी गुर्द्वारे में सुनाई गई किन्तु पहाड़ी को पंजे से रोकने वाली बात पर मैं हमेशा सिर मारता रहा यह बात मैं नहीं मान सकता था एक वारिया साखी हमारी स्कूल में सुनाई गई पहाडी को पंजा के साथ रोगने वाले भाग पर मैं अपने सिक्षक के साथ विवाद करने लगा करने वाले लोगों के लिए कोई बात कठिन नहीं हमारी अध्यापक ने कहा और मुझे चुप करवा दिया मैं चुकत हो गया परन्तु मुझे विश्वास नहीं हुआ आखिर हाखिर पहाडी को कोई कैसे रोग सकता है मेरा जी चाहता मैं जोर जोर से पुकारू बहुत दिन नहीं गुजरे थे कि हमने सुना पंजा साहब में साका हो गया है उन दिनों साके बहुत होते थे जब भी कोई साका होता तो मैं समझ लिता आज हमारे घर में खाना नहीं पकेगा रात को नीचे फर्श पर सोना होगा लेकिन यह साका होता क्या है मुझे नहीं पता था हमारा गाउँ पंजा साहब से कोई ज़्यादा दूर नहीं था और जब इस साके की सुचना आई तो मेरी मां पंजा साहब चल दी साथ में मैं था मुझसे छोटी बहन थे पंजा साहब का सारा रास्ता मेरी मां की आख नहीं सुखी हम हैरान थे यह साका होता क्या है और जब पंजा साहब पहुचे तो हमने एक अजीब सी कहानी सुनी दूर कहीं एक शहर में फिरंगियों ने निहत्थे हिंदुस्तानियों पर गोली चला कर कई लोगों को मार दिया था मरने वालों में नौजवान भी थे, बुढ़े भी थे, औरते भी थी, बच्चे भी थे और जो बाकी बच गये उनको गाड़ी में बंद करके किसी दूसरे शहर के जेल में भेजा जा रहा था कैदी भूखे थे, प्यासे थे, और हुप में यह था कि गाड़ी को रास्ते में कहीं भी ठहराया न जाये जब यह खबर पंजा साहब पहुची, जिस किसी ने सुना, लोगों को चारो कपड़े आग लग गई पंजा साहब जहां बाबा नानक ने खुद मरदाना की प्यास बुझाई थी, उस शहर से गाड़ी की गाड़ी प्यासों की गुजर जाए, भूखों की गुजर जाए, कैसे हो सकता था और फैसला हुआ कि गाड़ी को रोका जाएगा स्टेशन मास्टर को अरजी दी गई, टेलीफोन हुआ, तार गए, पर फिरंगी का हुक्म था, गाड़ी रास्ते में कहीं भी रोकी नहीं जाएगी और गाड़ी में आजादी के परवाने देशभक्त भूखे बैठे थे उनके लिए पानी का कोई प्रबंध नहीं था, उनके लिए रोटी का कोई इंतजाम नहीं था, गाड़ी को पंजा साहब नहीं रुखना था लेकिन पंजा साहब के लोगों का यह फैसला अटल था कि गाड़ी को अवश्य रोक लेना है और शेहर वासियों ने स्टेशन पर रोटीयों के खीर के पूरी के दाल के धेर लगा दिये पर गाड़ी तो एक आंधी की तरह आएगी और तुफान की तरह निकल जाएगी उसको रोका कैसे जाए और मेरी मा की सहली ने हमें बताया उस जगह पट्री पर पहले वह लेटे मेरे बच्चों के पिता फिर उनके साथ उनके और साथ ही लेट गए उसके बाद हम पत्यां लेटी फिर हमारे बच्चे और फिर गाड़ी आई दूर से चीकती हुई चिलाती हुई सीटियों पर सीटिया मारती हुई अभी दूर ही थी कि आहिस्ता हो गई पर रेल थी ठहरते ठहरते ही ठहरती मैं देख रही थी कि पहिये उनकी चाती पर कैसे चड़ गये फिर उनके साथ वाले की चाती पर और फिर मैंने आखें बंद कर ली मैंने आखें खोली तो मेरे सीर के उपर गाड़ी खड़ी थी मेरे साथ धड़क लही छातियों में से धन निरंकार धन निरंकार की आवाज आ रही थी और फिर मेरे देखते देखते गाड़ी पीछे हटी गाड़ी तीछे हटी और पहियो के नीचे आई लाशें टुकडे टुकडे हो गए मैंने अपनी आग से लहों की धारा को देखा बहती बहती कितनी ही दूर एक पक्के बने नाले के पुल के नीचे चली गई थी और मैं हक्का बक्का हैरान था मुझसे एक बोल न बोला गया सारा दिन मैं पाने का एक घूंट न पी सका शाम को जब हम लोट रहे थे रास्ते में मेरी माने मेरी छोटी बहन को बंजा साहथ की साखी सुने कैसे बाबा नानक मरदाना के साथ इस ओर आए कैसे मरदाना को प्यास लगी कैसे बाबा ने वली कंधारी के पास मरदाना को पानी के लिए भेजा कैसे वली कंधारी ने दोनों बार मरदाना को निराश लोटा दिया कैसे बाबा नानक ने मरदाना को एक पत्थर उठाने के लिए कहा कैसे पत्थर के नीचे से पानी का जर्णा फोट निकला और वली कंधारी के कुएं का सारा का सारा पानी नीचे खिचा हुआ आ गया और फिर कैसे क्रोध में आकर वली कंधारी ने उपर से पहाड का टुकड़ा लुड़का दिया कैसे मरदाना घबराया परंतो बाबा नानक ने अपने हाथ से पहाड के टुकड़े को थाम लिया लेकिन पहाड को कोई कैसे रोक सकता है मेरी छोटी बहनने सुनते-सुनते जट मेरी मा को टोका बीच में मैं बोल पड़ा क्यों नहीं रोक सकता आंधी की तरह उड़ती हुई गाड़ी को अगर रोका जा सकता है तो पहाड के टुकड़े को क्यों नहीं कोई रोक सकता और फिर फिर मेरी आँखों में से छल छल आंसु बहने लगे करने वालों के लिए उन लोगों के लिए जिन्होंने अपनी जान पल खेल कर नर रुकने वाली ट्रेन को रोक लिया था और अपने भूखे प्यासे देश भक्त देश्वासियों को रोटी खिलाई थी पानी पहुचाया था तो देखा दोस्तों वैज्यानिक ज्यान वैज्यान के साथ हमें हमारे धर्म ग्रंथों हमारे संतों और गुरु की वानियों को भी पढ़ना चाहिए आत्म साथ करना चाहिए ताकि जीवन के कठिन से कठिन पलों को بھی हम गुरु और इश्वर की कृपा से पार कर जाए सची तो है इनसान चाहे तो क्या नहीं कर सकता कहानी पसंद आने पर लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करे कहानी सुनने के लिए आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया